स्वागत है आप सभी का, आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। उनहत्तर हज़ार भर्ती आज के प्रमुख अखबारों से आज के मॉर्निंग सेशन में कई महत्वपूर्ण अपडेट को कवर करेंगे, जिनमें सबसे ज़्यादा जो प्रमुख है, हर चीज़ों से सबसे ज़्यादा सर्वोपरि वो है वो है देश, अपना भारत, अपनी मातृभूमि। चीन को चीरने का वक्त आ चुका है। जिस प्रकार से घुसपैठिए ये हिंदी चीनी भाई भाई के नारा देते हुए हर जगह कब्जा करने वाली इनकी रणनीति चलती रहती है, उसका करारा जवाब सैनिकों ने दिया है, लेकिन हमको क्षति भी बहुत ज़्यादा हुई है। जैसा सुनने में आ रहा है कि 20 सैनिकों ने शहादत प्राप्त की है, लेकिन उसके जवाब में 43 चीनी कायर मारे गए हैं, जो कम हैं, जो कम है हमारे 20 सैनिक, तो इनके 2000 सैनिक जो है कायर मारे जाएंगे तो ही बराबर होगा। इसके अलावा कई प्रमुख और अपडेट कवर करेंगे, लेकिन ये न्यूज़ अपडेट जो है अपने आप में हमको एकजुट रहने की सलाह देता है। इस पर अगर कोई राजनीतिक पार्टी अगर राजनीति करती है, वोट बैंक की राजनीति करती है, रोटियां सेकना चाहती है, तो उसका करारा जवाब सिर्फ और सिर्फ एक शिक्षित व्यक्ति, जो सामाजिक व्यक्ति होगा, जो राष्ट्रहित की बात करने वाला होगा, वही बात करेगा। इसके अलावा कई महत्वपूर्ण अपडेट है, जैसे शिक्षामित्र फिर पहुंच चुके हैं सुप्रीम कोर्ट, बहुत अच्छी बात है। एसटीएफ की पड़ताल जारी, मुख्य आरोपी फरार, फरार है। लखनऊ खंडपीठ में कल जो सुनवाई नहीं हो पाई थी आइए सारे टैग करने की वजह से, सड़सठ आठ सड़सठ Loha Singh Patel versus state of UP, वो चयनित लिस्ट के ऊपर प्रश्न चिन्ह है, उसको रद्द कराने की मांग इनके द्वारा की जा रही है। उसकी आज महत्वपूर्ण सुनवाई है। मॉडिफिकेशन एप्लीकेशन पर सुनवाई की तैयारी सरकार की लगातार है और डेट की लेकर प्रश्न चिन्ह उठा हुआ है। उम्मीद है जल्द डेट मिल जाएगी। तो सभी चयनित एकजुट रहें और सभी लोग जिनके पास ये वीडियो चाहती है जाती है और वो एकजुटता अपनी बनाए रखें अपने देश के प्रति। चलिए फटाफट सारी अपडेट को कवर कर लेते हैं। तो कल ही से मन एकदम व्यथित है और ये न्यूज़ तो काफ़ी पहले से चला आ रहा है। एक डोकलाम इशू 2013 से इशू बहुत ज़्यादा 2013 में इशू हुआ, फिर 2014 में पी थर्टीन पी फोर्टीन, फिर 2017 में डोकलाम का इशू जो हुआ और फिर 2020 में ये संघर्ष चल रहा है। अगर आप 2020 को देखोगे तो जितनी सरहद हैं देश की, जितनी सीमाएं हैं, हर जगह संघर्ष चल रहा है, चाहे वो पाकिस्तान की तरफ से संघर्ष हो, चाहे वो चाइना की तरफ संघर्ष हो। और अभी तक हमने कभी सुना ही नहीं था कि नेपाल भी कभी हमारे खिलाफ आवाज़ उठाएगा। वो नेपाल जैसा देश भी हमारे खिलाफ बगावत जैसी आवाज़ें उठाता है। वो ऐसा देश जो पूर्णतः हमारे ऊपर आश्रित है, ऐसा देश जो अभी विषमता की परिस्थितियों में घिरा हुआ था तो हमने उसकी मदद की थी और वो प्रश्न उठा रहा है। तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा ये कह सकते हैं कि समय है जिसमें आप लोगों की एकजुटता मायने रखती है। यहाँ पर जातिवार, वर्गवार, पार्टीवार, धर्मवार ना बढ़ते हुए अगर आप एकजुट हैं अपने देश के प्रति, जिस मिट्टी के लिए आपकी कर्तव्य परायणता सर्वोपरि है, जिस मिट्टी में आपने जन्म लिया है तो उस मिट्टी का कण कण को आपको समर्पित रहना है, ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। चीन से खूनी संघर्ष में 20 जवान शहीद हुए हैं। हालाँकि अब जो पड़ताल निकल कर आ रही है, तैंतालीस चीनी दीमक, तैंतालीस चीनी कायर आपके यहाँ पर मारे गए हैं, लेकिन ये संख्या और भी ज़्यादा बढ़नी चाहिए और सरकार को अब करारा जवाब, यहाँ पे सैनिकों को पूर्णतः छूट देनी चाहिए, क्योंकि अब इनके द्वारा जितना नरक मचाया जा रहा है, क्योंकि ये लोग बोलते कुछ और हैं और राजनीतिक कुछ और करते हैं। अब सोचिए, सीओ लेवल पे, ब्रिगेडियर लेवल पे आपकी मीटिंग चल रही है और यहाँ पर सैनिक कुछ और काम कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है कि इनके सैनिकों को जिस प्रकार के आदेश मिलते हैं उस प्रकार से वो काम करते हैं। और ये अगर आप देखेंगे फिंगर्स पॉइंट्स जो है, ये आठ तरीके के फिंगर्स आपके कह सकते हैं कि माउंटेन पीक्स हैं छोटे छोटे। तो ये चार पर भारत का ये बेस कैंप है और इधर चार पर यहाँ पर इनका चाइना का बेस कैंप है। अब ये लोग उठकर पाँचवें से इधर आने की कोशिश कर रहे हैं और यहाँ पर फिर जब पूछा जा रहा है क्यों ऐसा कर रहे हैं तो बोल रहे हैं कि भारत वाले घुसे चले आ रहे हैं। मतलब इनकी राजनीति ही यही है, इनका काम यही है कि दूसरे के घर में घुसो और वहाँ पर अपना झंडा लहरा के बोल दो कि हमारा ये घर है। कुछ भी तो ऐसे नहीं होगा ना, आप कहीं भी जाके कर लोगे, तिब्बत में कर लोगे और ताइवान में कर लोगे, लेकिन भारत में ही चलेगा। ये भारत 1950, 1960 या 1970 वाला भारत नहीं है, ये 2020 वाला भारत है। ज़्यादा उछलोगे तो पैर पर भी काटे जाएंगे, पैर भी काटे जाएंगे, और ज़्यादा बोलोगे भी तो गर्दन भी उड़ा दिया जाएगा। यही काम होना चाहिए। पूर्णतः फौज को स्वतंत्रता देनी चाहिए, उसके ऊपर कोई भी न डिप्लोमेटिक प्रेशर हो, न किसी प्रकार का पार्टी प्रेशर हो। देश के प्रति उसको काम करने के लिए वहाँ लगाया गया है तो उसको वो छूट दी जानी चाहिए, सबसे स्पष्ट बात है। बहरहाल आप क्या चाहते हैं आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आपकी एकजुटता देश के लिए सबसे ज़्यादा मायने रखती है। अब चलते हैं अपनी भर्ती की तरफ। कुछ महत्वपूर्ण अपडेट है। उनहत्तर हज़ार भर्ती में शिक्षा मित्र फिर पहुंचे सुप्रीम कोर्ट। गलत प्रश्न मामले में शिक्षा मित्रों ने फिर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है। शिक्षा मित्रों ने इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच के फैसले को चुनौती दी। हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच ने उनहत्तर हज़ार शिक्षा मित्रों हज़ार शिक्षा भर्ती में शिक्षा मित्रों की भर्ती प्रक्रिया को जारी रखने का आदेश दिया था। गौरतलब है कि गलत प्रश्न के मामले में सिंगल बेंच ने सरकार को जांच करने के लिए कहा था और भर्ती पर रोक लगा दी थी। इसके बाद उत्तर प्रदेश सरकार ने हाई कोर्ट की खंडपीठ गई और इस बेंच ने सिंगल बेंच के आदेश को रोककर भर्ती प्रक्रिया दोबारा शुरू करने की बात कही गई है और इस आदेश को शिक्षा मित्रों ने पुनः चुनौती दिया। अब यहाँ पर अब सुप्रीम कोर्ट, अब यहाँ पर अब सुप्रीम कोर्ट कोर्ट खेला जाएगा। लेकिन अच्छी बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट के ऊपर कोई कोर्ट नहीं है और यहीं से जो डिसीजन यहाँ पर मिलेगा देखने को वहीं सबको मानना ही पड़ेगा। फिर इसके बाद तो कहीं और जाना नहीं है, ठीक है। तो यहाँ तक पेशेंस हमने किया है तो यहाँ पर भी पेशेंस रखेंगे। बहरहाल सरकार को अपनी रणनीति के तहत, रणनीति क्या जो जो क्रियाकलाप हैं सरकार अपने हिसाब से काम आगे बढ़ाती रहे। दूसरी प्रमुख अपडेट है कि अब भैया केस तो हो ही रहा है और हम लोग केस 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 करते आ रहे हैं कि केस इतना नहीं होना चाहिए, होना चाहिए, लेकिन सबके अधिकार भी हैं, अपने अपने अधिकारों के लिए लोग लड़ रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं। उसी क्रम में महिला आरक्षण का मामला भी पहुंच गया है कोर्ट। सीधी भर्तियों में महिलाओं को 20 प्रतिशत पदों पर क्षैतिज आरक्षण देने की व्यवस्था मांग को लेकर दाखिल हुई है याचिका। एक और पेच है कि उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार तीन, दो हज़ार सात व अगस्त 2015 को हो चुका है शासनादेश। बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस प्रशिक्षु शिक्षक भर्ती में मिला था पचास प्रतिशत पद। पीसीएस खंड शिक्षा अधिकारी लेखपाल भर्ती में मिला था लाभ। तो यहाँ पर भी ये मांग है प्रसिद्धि प्राथमिक स्कूलों में उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती महिलाओं को बीस प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण न देने का मामला हाईकोर्ट पहुँच गया है। और देखिए भर्ती प्रक्रिया जितनी देर यहाँ पर रुकी रहेगी उतना ही केसेस अपने अपने हिसाब से होते रहेंगे। जैसे शिक्षा मित्रों को भारांक का लाभ मिल रहा है, वैसे अब अनुदेशकों ने भी भारांक देने की बात कर दी है। ऐसे कई तमाम मुद्दे निकल कर आएंगे, कोई अपने हिसाब से, कोई कुछ और कोई कुछ, क्योंकि कमियां तो सबके अंदर हैं। कमियां हर चीज़ में, शासनादेश जो है उस पर किसी को फोकस नहीं करना है, जो जियो है उस पर कोई फोकस नहीं करेगा, सब अपने अपने हिसाब से। अभी देखिएगा ये भी होगा कि ज़िले वार जो आपको डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट हो चुका है, उसके बाद जब आपको आपके खंड यानी कि आपके ब्लॉक वाइज जब आपको विद्यालय मिलेगा तो वहाँ पर भी लोगों को प्रश्न चिन्ह होगा कि मुझसे कम मेरिट वाले को शहरी ब्लॉक मिल गया है और मेरा ज़्यादा मेरिट है, मुझे ग्रामीण अंचल एकदम दूर भेज दिया गया। इस पर भी लोग जाएंगे कोर्ट। तो कोर्ट की प्रक्रिया समाप्त नहीं होगी, क्योंकि सबके अपने अपने राइट्स हैं, अपने अधिकार हैं, और अधिकार इतने ज़्यादा लोगों के बढ़ गए हैं आजकल, लोग सजग हैं क्योंकि लोग पढ़े लिखे हो चुके हैं। तो सजगता के कारण लोग हाई कोर्ट की शरण में जाते हैं और अपने न्याय के लिए लगातार लड़ते रहते हैं। तो ये भर्ती प्रक्रिया जब तक यहाँ पर स्टैंडिंग ओवेशन देती रहेगी तब तक लोग इसको सलाम करते रहेंगे।
और आज की सुनवाई महत्वपूर्ण है। इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ खंड बीच में एडिशनल कॉज लिस्ट सत्रह तारीख यानी कि आज क्या है, कोर्ट नंबर सोलह में जस्टिस राजन रॉय की बेंच में छठे नंबर पर आपका एडिशनल में मेंशन है आपका केस नब्बे पचास दो हज़ार बीस, Loha Singh Patel and others versus state of UP. ये आज की डेट फिक्स की गई और इसकी सुनवाई बहुत महत्वपूर्ण है। और जो विपक्ष के लोग हैं या जो लोग कैटेगरी की हमेशा बात करते हैं वो बहुत ज़्यादा इसको लेकर मजबूत स्थिति में हैं। और उनके द्वारा ये बोला जा रहा है कि स्थिति बहुत मजबूत है, हमारा केस बहुत ज़्यादा धरातल पर है और बेस हमारा बहुत मजबूत है। उम्मीद है यहाँ पर सरकार की कार्रवाई, लीगल टीम की अपडेट जो भी होगी हम आपको लगातार प्रोवाइड करते रहेंगे। और ट्विटर पर भी कई प्रमुख अभियान अपने अपने हिसाब से बढ़ती चला रहे हैं। इसी प्रकार नीरज तिवारी जी जो बहुत जाने माने शख्स हैं, उन्होंने अपना अपडेट किया है और इस अपडेट में इन्होंने एकदम स्पष्ट किया है कि चौदह लाख टेट में शामिल हुए, फिर उसमें से चार लाख सुपर टेट में शामिल हुए, फिर इसमें से उनहत्तर हज़ार चयनित हुए, तो तेरह लाख इकतीस हज़ार तो अब रद्द ही चाहिए ना उनको, क्योंकि बेर नहीं मिले हैं तो बेर खट्टे हैं। लेकिन भारत समाचार ने तेरह लाख को खुश करने का ठेका ले रखा है, लेकिन जो मेहनत करके तेरह लाख को पछाकड़ आगे आया उसके लिए अभी तक कोई बात नहीं की जा रही, क्योंकि उनके पास तो अधिकार है नहीं, है ना। जो सारे अधिकार हैं वो इन तेरह लाख लोगों में हैं या जो चयनित लिस्ट में नहीं हैं, अपनी जगह नहीं बना पाए हैं, है ना। तो उनको कहीं ना कहीं थोड़ी सी कसमकाहट है और होनी भी चाहिए, क्योंकि कोई भर्ती प्रक्रिया में अगर सिलेक्शन नहीं हुआ है तो उस भर्ती प्रक्रिया को न मेरा होगा न मैं किसी का होने दूंगा। ये रणनीति कारगर इस भर्ती प्रक्रिया में पूर्णतः है। बाकी सारी लेटेस्ट अपडेट और मॉडिफिकेशन एप्लीकेशन की लेटेस्ट पल पल की अपडेट के लिए बने रहिए Rai Educational के साथ। धन्यवाद।